नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक, दो और तीन अक्टूबर मकर राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि 33 कोटि देवी देवताओं ने दे दी है गवाही। अब आने वाले तीन दिनों का समय आप सभी के जीवन काल में आपको सात बड़े शुभ समाचार मिलने वाले हैं, जिन्हें सुनकर दोस्तों आप सभी के दुश्मनों के भी होश उड़ जाएंगे। आप सभी को बता दें कि दोस्तों यह खुशखबरी पूरे परिवार को चौंका देने वाली साबित होगी। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आप सभी के सोई हुई किस्मत की किरण जगमगाने वाली है, क्योंकि दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि यह समय ब्रह्मांड के समस्त देवी देवताएं आपके साथ आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि दोस्तों आपने अपने जीवन काल में ऐसी सारी समस्याओं का सामना किया है जिनमें आपको ईश्वर का साथ मिला है। जी हाँ दोस्तों, और इन्हीं सभी के कारण आपका हौसला भी बुलंद रहा है। हर समस्याओं का समाधान आप हंसते हुए मुस्कुराते हुए किए हैं। लेकिन दोस्तों कुछ समय पहले से ही आप सभी के जीवन काल में ऐसी घटनाएं होने लगी थी कि आपका मन बहुत ही स्थिर हो चुका है और आपको लगने लगा था कि अब आने वाले जीवन काल में अब बदलाव हो ही नहीं सकता, शायद भगवान का हाथ आपके जीवन काल से हट चुके हैं। लेकिन दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि बुराई कितना भी ताकत लगा ले, सच्चाई के सामने उन्हें हार माननी पड़ती है। जी हाँ दोस्तों, और यह समय भी आप सभी के जीवन काल में आपकी सच्चाई का जीत दिलाने सभी देवी देवताओं ने गवाही दे दी है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों अब आप सभी के जीवन काल में ब्रह्मांड के सभी देवी देवताओं ने जो संकेत दिए हैं उनके अनुसार आपको कौन-कौन से बातों को ध्यान रखना होगा, साथ ही यह देवी देवता आपको कौन-कौन सी बड़ी खुशखबरी देने वाले हैं, इन सभी की बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से ग्रह गोचर पर आधारित है। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि यह तीन दिनों के अंदर में आपको कौन सी विशेष सावधानियां रखनी होगी। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से अंत तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों इनमें आप सभी महत्वपूर्ण जानकारी को भी जानेंगे कि ऐसे में आपको किन-किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी। और इन 33 देवी देवताओं के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे। तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय महाकाल लिखेगा, दोस्तों महाकाल का आशीर्वाद पाएंगे। तो दोस्तों जरूर लिखें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं श्री कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से, एक अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत करेगी।
कि एक बार एक राजा नगर भ्रमण को गया। रास्ते में देखा एक छोटा बच्चा माटी के खिलौनों को कान में कुछ कहता है, फिर तोड़कर माटी में मिला रहा है। राजा ने अचरज से पूछा, तुम ये सब क्या कर रहे हो? बच्चे ने जवाब दिया, मैं इन सबसे पूछता हूँ कि कभी राम नाम जपा है, ये नहीं बोलते तो माटी को माटी में मिला देता हूँ। राजा ने सोचा, इतना छोटा सा बच्चा इतनी ज्ञान की बातें। राजा ने बच्चे से पूछा, तुम मेरे साथ मेरे राजमहल में रहोगे? बच्चे ने अच्छे से जवाब दिया, जरूर रहूंगा, पर मेरी चार शर्तें हैं। जब मैं सोऊं तब तुम्हें जागना पड़ेगा, जब मैं भोजन करूंगा तुम्हें भूखा रहना पड़ेगा, मैं कपड़े पहनूंगा मगर तुम्हें नग्न रहना पड़ेगा, और जब मैं कभी मुसीबत में आऊं तो तुम्हें अपने सारे काम छोड़कर मेरे पास आना पड़ेगा। अगर आपको ये शर्तें मंजूर है तो मैं आपके राजमहल में चलने को तैयार हूँ। राजा ने कहा, ये तो असंभव है। बच्चे ने कहा, राजन तो मैं उस परमात्मा का आसारा छोड़कर आपके आसारे क्यों रहूं, जो खुद नग्न रहकर मुझे पहनाता है, खुद भूखा रहकर मुझे खिलाता है, खुद जागता है और मैं निश्चित सोता हूँ, और जब मैं किसी मुसीबत में होता हूँ तो वह बिना बुलाए मेरे लिए अपने सारे काम छोड़कर दौड़ा आता है। कथा का भाव केवल इतना ही है कि हम लोग सब कुछ जानते समझते हुए भी बेकार के विषय बेकार में उलझकर परमात्मा को भुलाए बैठे हैं, जो हमारे पल पल संभाल कर रहे हैं, उस प्यारे के नाम को भुलाए बैठे हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं, कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से सहमत हैं, तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य करें और इन और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों बात करते हैं कि आपके जीवन काल में यह तैंतीस देवी देवताओं की कृपा से आपके बिजनेस, व्यापार, स्वास्थ्य, करियर में क्या-क्या खुशखबरी देने वाले हैं, आपके घर के माहौल में क्या-क्या चमत्कार करने वाले हैं। बात करते हैं पूरे विस्तार से। दोस्तों इन दिनों में भगवान की कृपा से आपके किस्मत में कुछ जादू जैसा होने वाला है। गृह स्थिति और भाग्य आपके पक्ष में है। अपने संपर्क सूत्रों को और अधिक मजबूत करें। कोई राजनीतिक उपलब्धि प्राप्त हो सकती है, जिससे समाज में आपका रुतबा बढ़ेगा, साथ ही आय में भी वृद्धि होगी। सगे संबंधियों का सहयोग और स्नेह आपके ऊपर बना रहेगा। आज निश्चित ही आपको कोई खुशखबरी मिलने वाली है। दिन मन मुताबिक तरीके से व्यतीत होगा, जिससे मन प्रवृत्त रहेगा। अगर प्रॉपर्टी खरीद संबंधी कोई योजना बन रही है तो पहले उसका वास्तु आदि द्वारा परीक्षण करवा लें। दोस्तों अपनी कार्य प्रणाली गुप्त रूप से करने पर आशा सफलता मिलेगी। कहीं से कोई शुभ समाचार भी प्राप्ति हो सकते हैं। बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद स्नेह आप पर बना रहेगा तथा उनके मार्गदर्शन पर अमल करना आपकी ग्रोथ में सहायक रहेंगे। दिन बहुत ही व्यस्तम और मेहनत वाला रहेगा और आपको अपने कामों में सफलता मिलेगी। फाइनेंस संबंधी काम समय पर पूरे हो जाएंगे। संतान की तरफ से भी कोई शुभ समाचार मिलने से घर में सुखनामा माहौल रहेगा।
दोस्तों, कोई पूर्व नियोजित योजना आज बड़ी आसानी और आपके अनुकूल तरीके से हल हो जाएगी। सोसाइटी की गतिविधियों में आपकी किसी को सलाह का विशेष सम्मान दिया जाएगा। परिवार के साथ शॉपिंग आदि में भी सुखद समय व्यतीत होगा। साथ ही साथ दोस्तों, कहीं इन्वेस्टमेंट की सोच रहे हैं तो तुरंत फैसला लें, क्योंकि सही समय पर सही निर्णय लेने के अनुकूल परिणाम ही मिलते हैं। किसी संतान की भी इनकम समय होने से घर में खुशी का वातावरण रहेगा। अध्यात्म और धर्म कर्म के कार्य में भी ध्यान रहेगा। इनके साथ साथ दोस्तों, आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। दूसरों के व्यक्तिगत मामलों में हस्तक्षेप ना करें। पड़ोसियों के साथ कहासुनी होने की आशंका है, जिसकी वजह से आपकी मान हानि हो सकती है। विद्यार्थी वर्ग अपनी पढ़ाई के प्रति लापरवाही ना करें। कारोबारी मामलों में व्यवस्था बनी रहेगी। मशीनरी आदि से जुड़े व्यवसाय आज लाभदायक स्थिति में रहेंगे। कोई शुभ व महत्वपूर्ण यात्रा संभव होने की संभावना है। नौकरी में अपने कार्यों के बहुत ही सावधानी से करें, वरना दिक्कतें बढ़ेगी। पारिवारिक वातावरण सुखद और सुखनामा बना रहेगा। आखिर में दोस्तों, किसी से झगड़ा झंझट में ना पड़ें। दूसरों के मामले में हस्तक्षेप करने से बचें, अन्यथा वाद विवाद खड़ा हो सकता है। बेहतर होगा कि अपने कार्य से ही मतलब रखें, व्यर्थ की गतिविधियों में ध्यान ही न दें। कारोबारी व्यवस्था उचित बनी रहेगी तो सभी काम सुचारू रूप से होते जाएंगे। नौकरी पेशा व्यक्तियों को भी कोई उपलब्धि मिलने के योग बने हुए हैं। बॉस तथा उच्च अधिकारियों का भी सहयोग बना रहेगा। साथ ही साथ पारिवारिक मामलों में ज़्यादा दखल अंदाजी न करें। दूसरों से ज़्यादा उम्मीद रखने की बजाय अपने स्वभाव को बदलें। दोस्तों, इन तरक्की को देखकर आपके जलन की भावना से कोई रिश्तेदार ही आपके पीठ पीछे अफवाह फैला सकते हैं, परंतु अपने गुस्से पर कंट्रोल करके शांतिपूर्ण तरीके से काम लें तो परिस्थितियां ठीक हो जाएगी। पारिवारिक मामलों में भी ज़्यादा टोका टाकी ना करें। वहीं दोस्तों, आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो अविवाहित व्यक्तियों के लिए भी कोई अच्छा रिश्ता आने से परिवार में सुखनामा माहौल रहेगा। प्रेम संबंधों में निकटता बढ़ेगी। पति पत्नी के बीच कुछ मनमुटाव जैसी स्थिति बनी रहेगी। माहौल सुखनामा बनाने के लिए कुछ मनोरंजन व उपहार देने संबंधी कार्यक्रम बनाएं। आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो खांसी जुकाम जैसी समस्या रहेगी। ज़्यादा पोल्यूशन और मौसम के बदलाव से अपना बचाव रखना बहुत ही जरूरी है। मौसम के बदलाव का असर स्वास्थ्य पर पड़ेगा, लापरवाही बिल्कुल न बरतें और उचित इलाज लें। वहीं दोस्तों, आप बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, भगवान शिव जी का आशीर्वाद पाना चाहते हैं तो पूजा के दौरान शिव जी को जल चढ़ाएं और उसमें गंगा जल जरूर मिलाएं। साथ ही भगवान शिव के सामने घी का दीपक जलाएं और उन्हें चंदन का टीका लगाएं। सोमवार के दिन भगवान शिव की पूजा करते समय शिव चालीसा और शिवाष्ट का पाठ अवश्य करें। इससे भगवान भोलेनाथ प्रसन्न होकर जातक की हर मनोकामना पूर्ण करते हैं। साथ ही दोस्तों, सोमवार के दिन पांच पत्ते वाले बेलपत्र अवश्य चढ़ाएं। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग पिंक है और भाग्यशाली अंक आठ है। दोस्तों, भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महाकाल जय भोलेनाथ जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।